Hello friends, welcome to my YouTube channel CTET Guru competitive zone. Friends, आज हम लोग बिहार G.K के बारे में जानेंगे, जो कि काफ़ी मस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है किसी भी बिहार एग्जाम के लिए, भले वो बिहार एसएससी हो या फिर आपका बिहार पुलिस का एग्जाम हो, बिहार दरोगा हो, सभी एग्जाम्स में बिहार G.K से क्वेश्चंस होते हैं। देखते दोस्तों इस सीरीज का पहला क्वेश्चन। जो पहला क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार का प्रमंडल। पहला जो है आपका दोस्तों बिहार का प्रमंडल, यानी बिहार में प्रमंडलों की संख्या कितनी है। जो पहला ऑप्शन है सात, दूसरा ऑप्शन आठ, तीसरा ऑप्शन नौ और चौथा ऑप्शन जो है ग्यारह। दोस्तों इसमें बताना है कि बिहार के प्रमंडलों की संख्या कितनी है, तो जो इसका सही जवाब है वो है आंसर नौ। साथ ही एक और बात बता दूं, अगर क्वेश्चन एग्जाम में अनुमंडल से आए कि बिहार में अनुमंडलों की संख्या कितनी है, तो आपका आंसर 101 होगा, 101। देखते हैं दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों वह है हमारा कि निम्नलिखित में से किसने नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया। पहला जो ऑप्शन है मेगास्थनीज, दूसरा अल्बेरूनी, तीसरा इब्न बतूता और चौथा ह्वेनसांग। इसका जो सही जवाब है दोस्तों वह है ह्वेनसांग, जो कि सातवीं सदी में हर्षवर्धन के काल में इंडिया आए हुए थे। हर्षवर्धन के काल में इंडिया आए हुए थे। दोस्तों ये मेनली बौद्ध धर्म के बारे में भ्रमण करने के लिए आए थे, इनकी जानकारी प्राप्त करने के लिए आए हुए थे, क्योंकि इनको छह सौ उनतीस ईस्वी में इनको स्वप्न आया था, एक सपना आया था, जिस सपने के थ्रू से यह भारत भ्रमण पर निकले हुए थे। देखते दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है वर्धमान, वर्धमान महावीर ने कहाँ निर्वाण प्राप्त किया, यानी अंतिम सांस उन्होंने कहाँ ली थी। पहला जो ऑप्शन है वैशाली, दूसरा राजगीर, तीसरा नालंदा और चौथा पावापुरी। दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो है हमारा पावापुरी। पावापुरी में वर्धमान महावीर का अंतिम सांस चला था, यानी कि उनका निर्वाण हुआ था। देखते दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन जो है हमारा वो है कि पटना स्थित गोलघर, पटना स्थित गोलघर का निर्माण कब किया गया था। जो पहला ऑप्शन है सत्रह सौ छियासी, दूसरा ऑप्शन सत्रह सौ छप्पन, तीसरा सत्रह सौ छिहत्तर और चौथा सत्रह सौ छियानवे। दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो है सत्रह सौ छियासी, यानी कि गोलघर का निर्माण वास्तव में अगर देखा जाए तो वैरन हेस्टिंग, वैरन हेस्टिंग उस समय वायसराय थे जब इस कार्य को शुरू किया गया था।
यह कार्य शुरू हुआ था हमारा 24 जनवरी 24 जनवरी सत्रह सौ चौरासी को। यानी कि गोलघर के निर्माण जो मेनली शुरू हुआ था वो हुआ था 24 जनवरी सत्रह सौ चौरासी को। और इसका कार्य पूरा जो हुआ वो हुआ 20 जुलाई 20 जुलाई सत्रह सौ छियासी को। ठीक है दोस्तों, और ये अगर पूछा जाए एग्जाम में कि गोलघर किस वायसराय के काल में हुआ था तो वो था आपके वॉरेन हेस्टिंग। और साथ में एक और बात बता दें कि जिस इंजीनियर ने इस गोलघर का निर्माण किया था उनका नाम था जॉन गॉस्टिन। उनका नाम था जॉन गॉस्टिन। देखते दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगर video पसंद आए तो आप ज़रूर लाइक करें और साथ ही अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखते दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है महात्मा गांधी, कह रहे हैं महात्मा गांधी ने प्रथम सत्याग्रह बिहार के किस स्थान से शुरू किया था? पहला जो ऑप्शन है चंपारण, दूसरा चिरांद, तीसरा पटना और जो चौथा ऑप्शन है दोस्तों वो है हमारा सोनपुर। अब देखना है दोस्तों कि इसमें सही जवाब क्या है। इसमें जो सही जवाब है दोस्तों वो है हमारा चंपारण। जो सही जवाब है दोस्तों चंपारण। चंपारण में महात्मा गांधी ने सबसे पहली बार सत्य सत्याग्रह आंदोलन स्टार्ट किए हुए थे। देखते हैं दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा, बिहार के समाचार पत्रों में सबसे पहले प्रकाशित होने वाला समाचार समाचार पत्र कौन सा है? पहला नंबर है अमृत बाजार पत्रिका, दूसरा नंबर द इंडियन नेशनल, तीसरा आर्यावर्त और चौथा जो है आज। दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो है अमृत बाजार। अमृत बाजार वास्तव में मोतीलाल घोष के द्वारा, मोतीलाल घोष के द्वारा संपादित किया गया था। यह एक वीकली मैगजीन थी, यानी कि साप्ताहिक पत्रिका थी। यह एक साप्ताहिक पत्रिका थी जो कि स्टार्ट जो किया था, किया गया था सबसे पहली बार वो किया गया था आपका 20 फरवरी 20 फरवरी अठारह सौ अड़सठ को। इस पत्रिका की शुरुआत सबसे पहले 20 फरवरी अठारह सौ अड़सठ को किया गया था। देखते हैं दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फिरंगिया फिरंगिया गीत किसने लिखा था? पहला ऑप्शन आपका प्रिंसिपल मनोरंजन सिंह, दूसरा नंबर आपका रघुवीर नारायण, तीसरा गोपाल सिंह नेपाली, चौथा इनमें से कोई नहीं। जो सही आंसर इसका है दोस्तों वो है प्रिंसिपल मनोरंजन प्रताप सिंह। फिरंगिया गीत के जो राइटर हैं वो है हमारे प्रिंसिपल मनोरंजन प्रताप सिंह। देखते हैं दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन।
कह रहा है बिहार का सर्वाधिक वर्षा वाला जिला, सबसे अधिक बिहार में किस जिले में वर्षा होती है? पहला ऑप्शन पटना, दूसरा किशनगंज, तीसरा दरभंगा, चौथा भागलपुर। इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो है हमारा किशनगंज। किशनगंज में सबसे अधिक वर्षा होती है। देखते हैं दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन में कि बिहार राज्य का सर्वाधिक गर्म जिला कहाँ पे सबसे अधिक गर्मी पड़ती है बिहार के किस जिले में? ऑप्शन है आपका भागलपुर, दूसरा पटना, तीसरा गया और चौथा रोहतक। जो इसका सही आंसर है दोस्तों वो है हमारा गया, क्योंकि गया के राजगीर वाले पार्ट में, राजगीर में सबसे ज़्यादा माइका मिलता है। इस माइका के कारण वहाँ पे गर्मी जो होती है सबसे अधिक होती है। देखते दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों सोनपुर नगर। सोनपुर नगर किस नदी के तट पर स्थित है? सोनपुर से आप लोग याद रखें, सोनपुर में होने वाला मेला विश्व प्रसिद्ध है। सोनपुर का पशु मेला विश्व प्रसिद्ध है। आपको बताना है कि यह सोनपुर जो नगर है यह किस नदी के तट पर स्थित है। पहला ऑप्शन सरयू नदी, दूसरा गंडक, तीसरा सोन, चौथा गंगा। जो इसका सही आंसर है दोस्तों वो है हमारा गंडक नदी। गंडक नदी के तट पर सोनपुर नगर बसा हुआ है। देखते हैं दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि बिहार, बिहार के किस जिले में डोलामाइट नामक खनिज पाया जाता है? पहला ऑप्शन है दोस्तों गया, दूसरा पटना, तीसरा सारण और चौथा भोजपुर। जो इसका सही आंसर है दोस्तों वो है हमारा भोजपुर। भोजपुर में डोलामाइट नामक खनिज प्राप्त होती है जिसका भंडार है। देखते हैं दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है सूती वस्त्र उद्योग। बिहार में सूती वस्त्र उद्योग केंद्र कहाँ है? पहला ऑप्शन गया, दूसरा फुलवारी शरीफ, तीसरा मुजफ्फरपुर और चौथा नंबर उपयुक्त में सभी। दोस्तों आपको बता दें कि यह जो है गया में भी, फुलवारी शरीफ में भी, मुजफ्फरपुर में भी, यानी कि तीनों के तीनों जो आंसर है हमारे सही, यानी तीनों जगह पे सूती वस्त्र उद्योग है। इसलिए हमारा जो सही आंसर होगा दोस्तों उपयुक्त में सभी। देखते हैं दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर तेरह। कह रहा है तेल शोधक कारखाना, बिहार में तेल शोधक कारखाना कहाँ पर स्थित है? एक ही तेल शोधक कारखाना है बिहार में। पहला ऑप्शन है दरभंगा, दूसरा पटना, तीसरा बरौनी, चौथा मरकुंडा। जो सही जवाब है दोस्तों वो है हमारा बरौनी। बरौनी ही एकमात्र तेल शोधक यंत्र है, सॉरी कारखाना है जो कि बिहार में स्थित है। देखते हैं दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन।
जो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार की पहली मैथिली फिल्म, बिहार में जो पहली मैथिली फिल्म बनी थी वो कौन सी थी? जो उसका सही जवाब है दोस्तों वो है हमारा कन्यादान। यानी कन्यादान वो पहली फिल्म थी मैथिली फिल्म जो भारत में, सॉरी बिहार में रिलीज हुई थी। देखते दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री, बिहार के प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन है? पहला ऑप्शन ममता बनर्जी, दूसरा मायावती, तीसरा सुचेता कृपलानी और चौथा राबड़ी देवी। देखते दोस्तों इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है हमारा राबड़ी देवी। राबड़ी देवी बिहार की पहली जो महिला मुख्यमंत्री थी। यह सबसे पहली बार जो बैठी हुई थी, यानी कि पहली बार मुख्यमंत्री पद संभाली थी। कब? 25 जुलाई उन्नीस को। सबसे पहली बार 25 जुलाई उन्नीस को यह पद संभाली हुई थी, यानी मुख्यमंत्री पद पे बैठी हुई थी। और ये किस पार्टी से बिलोंग करती है? तो इनकी पार्टी है आरजेडी, यानी राष्ट्रीय जनता दल। देखते दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मगध राज्य, मगध राज्य की राजधानी राजगीर का निर्माण किसने कराया था? पहला ऑप्शन है बिंबिसार, दूसरा ऑप्शन अजातशत्रु, तीसरा ऑप्शन शिशुनाग और चौथा ऑप्शन है जो महागोविंद ने। इसका जो सही आंसर है दोस्तों महागोविंद। हालांकि महागोविंद जो थे वो बिंबिसार के ही दरबार में रहते थे दोस्तों, लेकिन इसका जो वास्तविक रूप में जो निर्माता है मगध राज्य का वो थे महागोविंद और रहते कहाँ थे वो? बिंबिसार के दरबारी ही थे। देखते दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य की पहली रेलवे का क्या नाम था? पहला ऑप्शन है बिहार स्टेट रेलवे, दूसरा ईस्ट इंडिया रेलवे, तीसरा दक्षिण पूर्व रेलवे, चौथा पूर्वी रेलवे। जो इसका सही जवाब है दोस्तों ईस्ट इंडिया रेलवे। यह जो रेलवे है सबसे पहली बार ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा लागू की गई थी, जिसके मुख्य रूप से चार जोन थे। उसमें से एक जो था उत्तर और पूर्व क्षेत्र के लिए बिहार में लगाया गया था। यह वास्तव में अगर देखा जाए तो यह जोनल जो था वह एक बड़े खर्चे का, यानी बड़ी खर्च का एक प्रकार का बजट था। इस यानी कि 40 पाउंड डॉलर, 40 पाउंड डॉलर के इसकी बजट से बना हुआ ये पहला रेलवे लाइन था, पहला रेलवे जोन था जो कि बिहार में बना हुआ था। देखते दोस्तों इस सेट का अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर अठारह कह रहा है बिहार के किस नगर में पहला दूरदर्शन केंद्र स्थापित किया गया? पहला ऑप्शन है सहरसा, दूसरा गया, तीसरा पटना, चौथा मुजफ्फरपुर। इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो है हमारा पटना। पटना में सबसे पहली बार यानी 13 अक्टूबर 1990 को, 13 अक्टूबर 1990 को पहला जो दूरदर्शन था वह दूरदर्शन केंद्र स्थापित किया गया था, जिसे हम लोग डीडी भारती के नाम से भी जानते हैं दोस्तों। देखते हैं दोस्तों इस सीरीज का अगला क्वेश्चन यानी कि सेकेंड लास्ट कह रहा है प्राचीन काल में बिहार किस नाम से जाना जाता था? जो सही ऑप्शन देखते हैं हम लोग, बौद्ध प्रदेश, दूसरा गुप्त साम्राज्य, तीसरा मगध प्रदेश, चौथा इनमें से कोई नहीं। जो इसका सही आंसर है दोस्तों मगध प्रदेश। मगध प्रदेश उस समय का एक बहुत बड़ा महाजनपद था और उसकी राजधानी जो थी वो थी गिरिब्राज में। इनकी जो राजधानी थी वो थी गिरिब्राज में। गिरिब्राज इसका सही आंसर है, यानी कि गिरिब्राज उनकी राजधानी थी। और अगर जनपद की बात करें तो जनपद जो था हमारा वो था मगध प्रदेश, यानी कि मगध प्रदेश बिहार का पुराना नाम है, यानी कि बिहार को इसी नाम से जाना जाता था। देखते हैं दोस्तों इस सीरीज का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है दोस्तों बिहार में महात्मा गांधी सेतु जो कि काफ़ी फेमस है किस नदी पर स्थित है? इसका पहला ऑप्शन गंगा, दूसरा गंडक, तीसरा सोन, चौथा यमुना। जो इसका सही आंसर है दोस्तों वो है हमारा गंगा नदी। गंगा नदी पर महात्मा गांधी सेतु का निर्माण हुआ था। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो आप ज़रूर लाइक करें। Thank you very much दोस्तों।